अभिनेता विक्रमजीत विर्क पंजाबी और हिंदी फिल्मों के अलावा साउथ की फिल्मों में इन दिनों ज्यादा व्यस्त रहते हैं। एक दर्जन से ज्यादा तेलुगु फिल्मों को काम कर चुके विक्रमजीत विर्क की तेलुगु भाषा में बनी फिल्म एजेंट अप्रैल में रिलीज हुई और अब इस हफ्ते अभिनेता की एक पंजाबी फिल्म मॉडच रिलीज होने जा रही है। इस फिल्म में निभाए अपने किरदार को विक्रमजीत विर्क अपने दिल के काफी करीब मानते हैं। विक्रमजीत पंजाबी भाषा में दुनिया भर में रिलीज होने जा रही फिल्म मौड़ा में चौधरी अहमद डोगर की भूमिका में नजर आएंगे। यह फिल्म ब्रिटिश सरकार की निर्दयता और दोहरी सत्ता के खिलाफ पंजाब के संघर्ष की याद दिलाएगी। यह मूल रूप से पंजाबी भाषा में बनी काफी महंगे बजट की फिल्म बताई जा रही है। पंजाबी फिल्म मौडहा के बारे में विक्रमजीत कहते हैं, पंजाबी सिनेमा अब पहले से काफी भव्य स्तर पर बन रहा है। इस फिल्म का हिस्सा बनकर मैं बहुत ही रोमांचित हूं। एक अभिनेता के तौर हर भाषा की फिल्में कर रहा हूं, लेकिन पंजाबी फिल्में करके मुझे व्यक्तिगत रूप से अलग खुशी मिलती है। इससे पहले मैं पंजाबी में यारा नाल बहारा टू, थाना सरदार, एक संधू हुंदासी और मेरा बाबा नानक जैसी फिल्में कर चुका हूं। फिल्म मॉडडा में विक्रमजीत वर्क ने चौधरी अहमद डोगर का किरदार की भूमिका निभाई है। वह कहते हैं, इस किरदार ने मुझे काफी प्रभावित किया है। मैंने इस किरदार को निभाने से पहले काफी तैयारी की है ताकि इस भूमिका को सही से निभा सकूं। एक कलाकार के तौर पर मेरी हमेशा से यही कोशिश रही है कि किरदार को ऐसे जिया जाए ताकि दर्शक उसे पसंद करें। अब तक मैंने पंजाबी फिल्मों में जितने भी किरदार निभाए हैं, उन सभी किरदारों में चौधरी अहमद डोगर का किरदार मेरे दिल के बहुत करीब है। फिल्म मौडहा का निर्देशन जतिंदर मौहर ने किया है। जतिंदर मौहर ने साल 2010 में पंजाबी फिल्म मिट्टी का निर्देशन किया था, जिसमें गायक मीका सिंह ने मुख्य भूमिका निभाई थी। जतिंदर मौहर मिट्टी के अलावा सिकंदर, किस्सा पंजाब, सादे आले जैसी पंजाबी फिल्मों का निर्माण कर चुके हैं। फिल्म मौड़ उनके निर्देशन में काफी महंगे बजट की फिल्म बताई जा रही है। इस फिल्म में विक्रमजीत विर्क के अलावा एमी विर्क और देव खरौद की मुख्य भूमिकाएं हैं। यह फिल्म 9 जून 2023 को रिलीज होगी।